हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आपका भाई लेकर आया है न्यू Job ki khabar. तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर देना। एंड अगर आपको ये चैनल पर वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके। चलिए ये रिक्रूटमेंट के बारे में डिस्कस करते हैं। CSIR की तरफ से ये रिक्रूटमेंट देखने को मिलने वाली है। Central electronics engineering research institute की तरफ से ये आपको रिक्रूटमेंट देखने को मिलने वाली है। 2023 की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट है, जिसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो जो भी कैंडिडेट इस रिक्रूटमेंट के लिए शॉर्टलिस्ट होंगे उन्हें पर्सनल इंटरव्यू के बेसिस पे आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। और इस रिक्रूटमेंट के अंदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर आपके पास B B tech, M E M tech या अदर ग्रेजुएट है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। और यहाँ जो आपका एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है वो मिनिमम वन ईयर का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। चलिए यहाँ डिटेल में डिस्कस करते हैं। जो यहाँ आपके पोस्ट नेम वाइज वैकेंसी में आपका डिस्कस करने वाले हैं तो यहाँ जूनियर रिसर्च फेलो और project associate first and project associate second के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। एंड ये जो रिक्रूटमेंट रहने वाली है वो प्योरली ऑन टेम्पररी बेसिस पे आपको रिक्रूटमेंट देखने को मिलने वाली है। मतलब ये किसी प्रोजेक्ट के लिए ये आपको हायर कर रहे हैं। आप यहाँ से रीड आउट भी कर सकते हैं कि आपको किस प्रोजेक्ट के लिए आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। यहाँ से आप रीड आउट भी कर सकते हैं आपका post code, project name, area group, name of number of vacancy, qualification, age और जो यहाँ आपको सैलरी प्रोवाइड होने वाली है वो कंप्लीट डिटेल में भी आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। एंड जो इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन की पीडीएफ है मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से जाकर कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप इजीली रीड आउट कर सकते हैं। चलिए यहाँ डिटेल में डिस्कस करते हैं। अगर आप semiconductor, sensor and micro system group के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे, जिसमें जूनियर रिसर्च के लिए वन वैकेंसी है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो अगर आपके पास एम ई एम टेक है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। और अगर आपके पास माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स, नैनो टेक्नोलॉजी में अगर आपके पास वन ईयर का मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। और यहाँ से आप डिजायरेबल भी चेक कर, चेकआउट कर सकते हैं कि candidate should have knowledge for semiconductor devices. मगर यहाँ पर आपको इस पोस्ट के लिए जो भी semiconductor, sensor and micro system group है जिसके लिए आप यहाँ हायर हो रहे हैं उनके लिए यहाँ आपको नॉलेज मैंडेटोरी है। और जिसके लिए एज लिमिट की बात करें तो थर्टी फाइव ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट प्रोवाइड होने वाली है। सैलरी की बात करें तो थर्टी फर्स्ट थाउजेंड यहाँ आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। प्लस यहाँ आपको अदर अलायंसेस भी आपको प्रोवाइड होने वाले हैं। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें यहाँ तो high power microwave system group के लिए अगर आपको अप्लाई करना चाहते हैं तो जिसके लिए टू वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है जूनियर रिसर्च फेलो के लिए। अगर आपके पास बी बी टेक है, एम एस सी है, इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल या electronics physics, nano technology, chemical technology या मटेरियल साइंस में तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। थर्टी फाइव ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट रहने वाली है। सैलरी की बात करें यहाँ तो थर्टी फर्स्ट थाउजेंड यहाँ आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। एंड यहाँ आपको प्लस में अदर अलायंसेस भी प्रोवाइड होने वाले। नेक्स्ट जो है आपका पोस्ट नेम देखने को मिलने वाला है वो integrated circuit and system group के लिए, जिसमें प्रोजेक्ट एसोसिएट सेकंड के लिए हायर कर ले वन वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है। जिसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो अगर आपके पास B B tech, M S C है, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। और जो यहाँ आपको एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है वो माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम में आपको एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। आप कंप्लीट नोटिफिकेशन से भी रीड आउट कर सकते हैं कि आपको एक्सपीरियंस कितना रिक्वायर्ड है। और जो है आपकी मैक्सिमम एज लिमिट रहने वाली है वो थर्टी फाइव ईयर है आपकी मैक्सिमम एज लिमिट रहने वाली है। सैलरी की बात करें तो थर्टी फाइव थाउजेंड आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। नेक्स्ट जो है आपका पोस्ट देखने को मिलने वाला है वो इंटेलिजेंस सिस्टम ग्रुप के लिए जो प्रोजेक्ट एसोसिएट फर्स्ट के लिए हायर कर रहे हैं।
टू वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है। बी बी टेक वाले यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले, एम एस सी वाले यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले, सी एस आई टी वाले, ई सी में robotics, E mechanical, mechatronics, instrumentation और इक्विवेलेंट वाले ब्रांचेज यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। एंड जो यहाँ पर आपको वर्क एक्सपीरियंस चाहिए वो वर्किंग नॉलेज होना चाहिए आपको Python, ROS software development, drone navigation and control में, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। मैक्सिमम जो एज लिमिट रहने वाली है वो थर्टी फाइव ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट रहने वाली है। और जो सैलरी की बात करें तो थर्टी फाइव थाउजेंड आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। इस तरीके से आप कंप्लीट नोटिफिकेशन से रीड आउट कर सकते हैं कि आप किस पोस्ट के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। जो पोस्ट के लिए आप एलिजिबल है आप डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप इजीली फिलअप कर सकते हैं। एंड जैसे ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म अगर शॉर्टलिस्ट होता है तो यहाँ पर आपको पर्सनल इंटरव्यू के बेसिस पे आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। और जो भी कैंडिडेट अगर एक पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं एंड अगर आपको दूसरे पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो आप दोनों पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी एप्लीकेशन फीस के चार्जेस पे करने की जरूरत नहीं है। और जो यहाँ आपसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो भी आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। एंड जो इसकी लास्ट डेट रहने वाली है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। इनके बारे में अगर आपको क्वेरीज करना है तो आप इस, इस पर क्वेरीज कर सकते हैं, या अगर आपको टेक्निकल क्वेरीज करना है तो आप इस पर क्वेरीज कर सकते हैं। एंड जो अदर कंडीशन है वो आप वहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। जो यहाँ आपको मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम पे वो भी आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं कि जो भी आपका एसएससी है टेंथ के मार्कशीट लगने वाली है, एचएससी की मार्कशीट लगने वाली है, जो भी आपका ग्रेजुएशन है, डिग्री बी है, बी कॉम है या बी बी है या बी एस सी है या बी बी टेक है, तो आप यहाँ पर जो भी आपका सर्टिफिकेट है वो यहाँ पर आप एप्लीकेशन फॉर्म के टाइम पर फिल कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर आपके पास एम एस सी, एम ई है या एम टेक है या एम एस सी है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। ये आपका यहाँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और यहाँ आपको मैंडेटरी ये डॉक्यूमेंट यहाँ आपको मैंडेटरी लगने वाले। इस तरीके से ये नोटिफिकेशन है। एंड अगर आपको इस नोटिफिकेशन के अंदर कोई भी क्वेश्चन या डाउट रहते हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर से पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपके कमेंट की रिप्लाई करने की। और अगर आपके पास यहाँ अगर नीट है या गेट है तो आप यहाँ पर अप्लीकेबल रहने वाले हैं। अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर सर्टिफिकेट को अटैच कर सकते हैं। एंड यहाँ आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यहाँ आपको मैंडेटरी है। इन्होंने नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन किया mandatory for the post where experience is essentially qualification, मतलब यहाँ आपको मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस तो यहाँ आपको मैंडेटरी लगने वाला है। एंड अगर आपके पास अदर सर्टिफिकेट है तो भी आप यहाँ पर अप्लीकेबल रहने वाले, मतलब जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम पर आप उस एप्लीकेशन फॉर्म को आप जो भी आपके अदर सर्टिफिकेट है उसको आप अटैच कर सकते हैं। एंड अगर आपको इस नोटिफिकेशन के अंदर कोई भी क्वेश्चन या डाउट रहते हैं तो आप हमें कमेंट करके जरूर से पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपके कमेंट की रिप्लाई करने की। एंड जो इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन है मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर इजीली इस नोटिफिकेशन को इजीली रीड आउट कर सकते हैं। एंड अगर आपको ये चैनल पर वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके।